हेलो लर्नर्स, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे three sector model of the circular flow of income part two. Part two इसलिए बोला गया है क्योंकि इससे पहले जो हमने टू सेक्टर मॉडल किया था उसमें दो सेक्टर थे, Household sector और Producing sector. और इसमें सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के three sector model में हम एक नया सेक्टर जो ऐड करते हैं वो Government sector है। तो तीन सेक्टर जो मॉडल हैं उसमें थ्री सेक्टर कौन से होंगे? घरेलू क्षेत्र, उत्पादक क्षेत्र और सरकारी क्षेत्र। इस जो three sector model है इसको हम क्लोज्ड इकॉनमी मॉडल भी बोलते हैं। क्लोज्ड इकॉनमी इसलिए क्योंकि इसमें circular flow of income is not influence by the foreign sector at all. तो जो विदेशी क्षेत्र है वो इसको प्रभावित नहीं करता, इसका मतलब कोई एक्सपोर्ट कोई इंपोर्ट नहीं होते। तो three sector model करने से पहले मैं आपको एक बार आय का चक्रीय प्रवाह का मीनिंग बता देती हूँ, क्योंकि अगर आपके पास क्वेश्चन आता है तो आपको आय के चक्रीय प्रवाह का मीनिंग भी बताना होगा कि आय का जो चक्रीय प्रवाह है वो क्या होता है। तो आय का चक्रीय प्रवाह क्या है? आ, किसी भी अर्थव्यवस्था के जो विभिन्न क्षेत्र होते हैं वो आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, उनकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो आपस में एक दूसरे से जुड़े होते हैं। इसे हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि एक क्षेत्र का जो एक्सपेंडिचर है वो दूसरे क्षेत्र की इनकम होता है, या एक क्षेत्र की जो इनकम है वो दूसरे क्षेत्र का एक्सपेंडिचर बन जाता है। तो सभी जो क्षेत्र हैं उनके income, expenditure, goods and services का जो फ्लो है वो कॉन्टीन्यूसली चलता रहता है। और इसी इस जो ये इसी continuously circular flow of income की ना तो कोई बिगिनिंग है ना ही कोई एंड है, इसीलिए हम इसे सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम कहते हैं। कहते कि जो आय और व्यय है, इनकम और एक्सपेंडिचर का एक जो कॉन्टीन्यूस सर्कुलर फ्लो चलना और उस सर्कुलर फ्लो के कारण अर्थव्यवस्था हमेशा चलती रहती है, और जितना ज़्यादा वो सर्कुलर फ्लो होगा उतना ही अर्थव्यवस्था मोर डेवलप होगी, अधिक उसकी डेवलपमेंट होगी। तो अब जो three sector model है उसमें हमने Government sector को ऐड किया है, household sector, producing sector and government sector. इससे पहले टू सेक्टर मॉडल में हमने किया था कि Household sector और Producing sector का आपस में क्या रिलेशन है, वो किस तरह से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और किस तरह से अपनी एक्टिविटीज़ करते हैं। लेकिन अब हमने देखना है कि जब Government sector उसमें ऐड हो जाता है तो वो क्या करता है। तो जो गवर्नमेंट है वो किसी भी देश की अर्थव्यवस्था के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, टैक्सेस को इकट्ठा करती है प्रोड्यूसर सेक्टर से, Household sector से, और उसके बाद वो टैक्सेस को इकट्ठा करके डायरेक्टली इनडायरेक्टली उन्हें जो Household sector है उसको ट्रांसफ़र पेमेंट्स प्रोवाइड करती हैं और जो Producing sector है उसको सब्सिडीज़ प्रोवाइड करती है। तो इस तरह से उसका क्या रिलेशन है, कौन सी एक्टिविटीज़ होती हैं, वो हम इसके मॉडल से देख सकते हैं।
तो क्या है circular flow of income in three sector model? तो सबसे पहले हम Household sector और Producing sector का देखते हैं। तो Household sector Producing sector को सबसे पहले फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करता है। वो कौन सी? लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, जिसे हम बोलते हैं भूमि, श्रम, पूंजी, उद्यम। उत्पादन के साधन की जो सेवाएँ हैं वो Producing sector से को देता है और Producing sector इन सभी उत्पादन की के जो साधन हैं उनकी सहायता से उत्पादन करता है और इनके बदले में Household sector को, इसके बदले में Household sector को फैक्टर पेमेंट्स प्रोवाइड की जाती हैं, rent, wages, interest and profit. Land के बदले में रेंट, लेबर के बदले में वेजेस, कैपिटल को पूंजी और एंटरप्रेन्योर को दिए जाते हैं प्रॉफिट, जो उद्यमी है उसको प्रॉफिट मिलते हैं। तो एक तरह से Household sector ने फैक्टर सर्विसेज दी Producing sector को, उसके बदले में rent, wages, interest and profit की फॉर्म में इनको फैक्टर पेमेंट्स प्राप्त हो गई। अब जो वस्तुएँ और सेवाएँ Producing sector ने प्रोड्यूस की हैं वो वस्तुएँ और सेवाएँ Household sector लेता है। तो Producing sector से Household sector को, Household sector को जो जाएँगी वो हैं गुड्स एंड सर्विसेज, वस्तुएँ एंड सेवाएँ। जो वस्तुएँ और सेवाएँ प्रोड्यूस की गई हैं Producing sector से Household sector की तरफ जाएँगी। एरो का मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। देखो, Producing sector से Household sector को गुड्स एंड सर्विसेज गई। अब Household sector in goods and services की पेमेंट करेगा Producing sector को, तो इसे हम लिखते हैं payment of goods and services, वस्तुओं और सेवाओं की भुगतान, जो भी वस्तुएँ, या इसे हम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी बोल सकते हैं, उपभोग व्यय। जो भी आपका मीडियम है आप उसमें लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आपने इंग्लिश में लिखना है, आप इसे हिंदी में भी लिख सकते हैं। उपभोग व्यय कि जो भी वस्तुएँ और सेवाएँ Household sector ने कंज्यूम की हैं उनका उसको एक्सपेंडिचर देना पड़ता है। अब, अब हमारे पास क्या है, फाइनेंशियल सेक्टर और बैंक्स, कि बैंक्स को Household sector अपनी सेविंग्स जमा कराता है, सेविंग्स जमा कराई जाएँगी सेविंग्स, और जो Producing sector है उसके पास जाती हैं इन्वेस्टमेंट या फिर बोरोइंग्स, इन्वेस्टमेंट या उधार, बोरोइंग्स। तो वो इस इधर एरो देखो, एरो क्या है, फाइनेंशियल सेक्टर या बैंक से Producing sector के पास जाती हैं बोरोइंग्स, उधार। तो ये दो सेक्टर का जो मॉडल है वो मैंने आपको पहले भी बताया था, हमने पिछले सेक्टर में दो सेक्टर का मॉडल ये करना है, लेकिन जब तीन sector Model आता है तो उसमें अब हमने इसमें ऐड कर दिया Government sector.
अब हम देखते हैं वन बाय वन कि Household sector का Government sector के साथ क्या रिलेशन है, Producing sector का Government sector के साथ क्या रिलेशन है। तो सबसे पहले है Household sector Government sector को देता है, हम पे करते हैं taxes, directly indirectly taxes पे करते हैं हम। तो सबसे पहले सरकार हाउस होल्ड घरेलू क्षेत्र से आयकर, अप्रत्यक्ष कर, विभिन्न जो कर है वो लेती है। अब Government sector क्या करता है, Household sector को ट्रांसफ़र पेमेंट्स करता है। ट्रांसफ़र पेमेंट्स क्या होती हैं, जैसे वृद्धावस्था पेंशन या फिर स्कॉलरशिप, जो डिफरेंट पेंशन्स या स्कॉलरशिप दी जाती है Government sector को Household sector को, तो वो है हमारे पास ट्रांसफ़र पेमेंट। ट्रांसफ़र पेमेंट क्या होती हैं, हस्तांतरण भुगतान, जो वन वे, मतलब कि ज़रूरी नहीं है कि जो लोग टैक्सेस पे करेंगे उन्हीं को ही सरकार ट्रांसफ़र पेमेंट या पेंशन या स्कॉलरशिप देगी। स्कॉलरशिप सरकार या पेंशन सरकार उनको देती है जो उसके लिए एलिजिबल होते हैं। तो Household sector का Government sector के साथ क्या रिलेशन है, Household sector pay taxes to government sector and government sector pay transfer payments in form of pension scholarship to household sector को वो उसने पे किया। तो ये Government sector का Household sector के साथ रिलेशन है। अब हम देखते हैं Producing sector के साथ। अब जो Producing sector है वो भी सरकार को टैक्सेस पे करता है, direct indirect taxes, corporate taxes और जीएसटी, ये डिफरेंट टाइप के टैक्सेस पे करता है। देखो एरो मैंने क्या किया है, ये है आपके पास एरो का मतलब है कि यहाँ से फ्लो, Producing sector से जो फ्लो है वो Government sector को आएगा। और इसके साथ ही जो डिफरेंट गुड्स एंड सर्विसेज है Producing sector से वो आएंगी आपके पास Government sector में। Goods and services, goods and services producing sector के पास आएंगी। और जो Government sector है वो अब प्रोड्यूसर सेक्टर को क्या देता है, देखो फ्लो कहाँ जाएगा, Government sector से Producing sector को। तो Producing sector को दी जाएंगी सब्सिडीज। सब्सिडीज का मतलब है आर्थिक सहायता, कि सरकार क्या करती है Producing sector को किसी किसी प्रोडक्ट के लिए सब्सिडीज प्रोवाइड करती है। और जो गुड्स एंड सर्विसेज सरकार ने ली थी, Government sector ने ली थी, उनकी पेमेंट भी की जाती है, तो उसे हम लिखते हैं payment of goods and services. जो सरकार ने गुड्स एंड सर्विसेज ली है उसकी पेमेंट की जाएगी किसको, Producing sector को। तो payment to goods and services, वस्तुएं और सेवाएं ली हैं तो वो उसके पास आ गया। अच्छा, इसी तरह से सरकार भी जो अपनी सेविंग्स हैं वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, बैंक्स को जमा कराती हैं। तो सरकार अपनी सेविंग्स जमा कराती है और सरकार भी लोन लेती है, बोरिंग्स करती है, उधार लेती है। तो वो सरकार फाइनेंशियल सेक्टर से, आरबीआई से, जो हमारे बैंक्स हैं, डिफरेंट कॉरपोरेट्स बैंक्स हैं, उनसे उधार भी ले सकती है। तो ये हमारा रिलेशनशिप हो गया सरकार का और फाइनेंशियल सेक्टर या बैंक्स का।
तो इसमें हमने किया Three sector Model में कि सरकार का Household sector के साथ क्या रिलेशन है, Producing sector का हाउस होल्ड Government sector के साथ क्या रिलेशन है और फाइनेंशियल सेक्टर के साथ क्या रिलेशन है। तो जब हम इसकी एक्सप्लेनेशन लिखते हैं तो आपको ये स्पेशली बताना है flow of income between household sector and government sector. अब Household sector और Government sector का क्या रिलेशन है, किस तरह से उनके बीच में इनकम का प्रवाह होता है। तो इनकम का प्रवाह कैसे होता है, घरेलू क्षेत्र Government sector को टैक्सेस पे करता है और Government sector household sector को ट्रांसफ़र पेमेंट्स पे करता है in the form of pension and scholarship. Next, income flow between producing sector and government sector, इन दोनों का क्या रिलेशन है, तो आपने बताना है कि वो किस तरह से आ, जो Producing sector है, उत्पादक क्षेत्र है, वो गवर्नमेंट को टैक्सेस पे करता है और उनसे गुड्स एंड सर्विसेज भी सरकार उससे ले सकती है। फिर वो गुड्स एंड सर्विसेज की पेमेंट की जाती है प्रोड्यूसर सेक्टर को और उसके साथ ही सब्सिडीज़ भी Government sector Producing sector को पे करता है। इसी तरह से आप यहाँ पर flow, income flow between financial sector और Government sector भी हम बता सकते हैं, financial sector and government sector. अगर एक्सक्लूसिवली Three sector Model पूछा जाता है तो आपने Household sector और Producing sector का भी बताना है कि उनका आपस में किस तरह से फ्लो ऑफ इनकम होता है। तो ये हमने किया Three sector Model of circular flow of income. This is important क्योंकि अगर हम फोर sector Model करते हैं तो उसके लिए आपको Three sector Model भी पता होना चाहिए, क्योंकि फोर sector Model करने के लिए ये सारा रिलेशन सेम होगा, सिर्फ हम इसमें एक सेक्टर और ऐड कर देंगे, वो हमारे पास है फॉरेन सेक्टर। तो this is all about Three sector Model of the circular flow and the most important question of macro economics. I hope कि आपको समझ आया होगा। Thank you, thank you, thank you very much.